नमस्कार व्यूअर्स, नए ठेकेदार इन बातों पर गहराई से विचार करें। सज्जनों, यदि आप नए ठेकेदार हैं तो मैं आपको 7 बातें वो बताने जा रहा हूं जो बातें आपके नए ठेकेदार होने के कारण आपके बिजनेस में बहुत ही ज़रूरी हैं आपको जाननी, और उन जानने के अलावा उनके ऊपर काम करना आपका बहुत ज़रूरी हो जाता है। यदि आपको सफल ठेकेदार बनना है तो इन 7 बातों पर विशेष गौर कीजिए। उनमें से पहली बात है कि अपने स्वयं के ऊपर इन्वेस्ट कीजिए। सज्जनों, मैं मानता हूं आदमी ज्यों-ज्यों उम्र पाता है त्यों-त्यों सीखता है। कोई भी आदमी दुनिया में ऐसा नहीं है जो जन्मजात सीख करके आया हो, धीरे धीरे सीखता है। और उस सीखने के लिए आपको पढ़ाई की ज़रूरत होती है, वो आपने अब तक कर ही ली है, मगर पढ़ाई के बाद में प्रैक्टिकल नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है। और प्रैक्टिकल नॉलेज करने के लिए आपको अनुभव प्राप्त करना चाहिए। कहीं भी आपको जो आप ठेकेदारी करते हैं, जिस विषय की ठेकेदारी करते हैं, जैसे आरसीसी स्ट्रक्चर की ठेकेदारी करते हैं, बिल्डिंग वर्क की ठेकेदारी करते हैं, रोड वर्क की ठेकेदारी करते हैं या इलेक्ट्रिक वर्क की ठेकेदारी करते हैं, और बहुत सी ठेकेदारियां हैं, ट्रांसपोर्टेशन की ठेकेदारियां हैं, पाइपलाइन की ठेकेदारियां हैं, ब्रिजेज बनाने की ठेकेदारियां हैं, मान लीजिए एयरपोर्ट बनाने की ठेकेदारियां हैं। तो ऐसे बहुत से काम हैं, उनका वो आपको प्रैक्टिकल नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है। इसलिए अपने आप पे थोड़ा इन्वेस्ट कीजिए। यदि आपको इन बातों का जो टेंडर आप देना चाहते हैं उसका आपके पास यदि प्रैक्टिकल नॉलेज नहीं है तो अपने आप के ऊपर इन्वेस्टमेंट कीजिए। ऐसी बुक्स पढ़िए, सोशल मीडिया का सहारा लीजिए, ऐसी सेमिनार ज्वाइन कीजिए जो आपको शिक्षा दे सकें, या आप मेरी चैनल पे यूट्यूब पर जा करके SN Sharma motivational speaker YouTube पे जाके सर्च कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं मेरा जितना ज्ञान है वो आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ, आप उसका भी सहारा ले सकते हैं। सज्जनों, दूसरी बात जो मैं आपको बताना चाहता हूँ वो ये है कि आप अपने आप को, अपनी मेहनत, अपने अनुभव पर काम करना शुरू कर दीजिए। जितनी आप मेहनत करेंगे उतना ज़्यादा आप गोट करेंगे। ठेकेदारी बिजनेस है ही मेहनत का, और उसमें यदि अनुभव होता है तो सोने में सुहागा हो जाता है। इसलिए आप आपका जितना अनुभव है उसके हिसाब से मेहनत कीजिए, और ज्यों-ज्यों आप मेहनत करेंगे एक दिन आप तरक्की कर जाएंगे। तीसरा जो मैं आपको बात कहना चाहता हूँ वो ये है कि ठेकेदारी बिजनेस में शॉर्टकट मत ढूंढिए। सज्जनों, सफल यदि बनना है आपको तो शॉर्टकट मत ढूंढिए। जहां शॉर्टकट होते हैं वो शॉर्ट टाइम के लिए होते हैं, उनका रिटर्न भी शॉर्ट टाइम होता है। और आपको मैं लंबी रेस का घोड़ा देखना चाहता हूं, मैं आपको जीवन भर ठेकेदारी करते हुए देखना चाहता हूं। ऐसी स्थिति में आप कोई भी शॉर्टकट मत ढूंढिएगा। जहां शॉर्टकट है वहां परेशानियों के सिवाय कुछ नहीं है।
जहां भी आपको शॉर्टकट मिलता है उससे दूर हो जाइए। लेंथी प्रोसीजर है वो हमेशा अच्छा रहता है और उसी के हिसाब से काम कीजिए। सज्जनों, छोटा ही सही आपकी ठेकेदारी, मैं मानता हूं आप छोटे ठेकेदार हैं, नए ठेकेदार हैं, छोटा ही सही, मगर आपको फक्र होना चाहिए कि आपने 21 से 25 वर्ष की उम्र में ठेकेदारी करना शुरू कर दिया। और आप सोचिए जब आप मेरी उम्र के होंगे कितने बड़े ठेकेदार होंगे, कितनी ऊंचाइयां आप छू लेंगे। आज आपको ये वर्क छोटा दिख रहा है, सज्जनों ये छोटा नहीं है। बिजनेस कोई छोटा नहीं होता, चाहे वो कोई भी बिजनेस हो। इसलिए आप इसे छोटा मत मानिए, शर्म मत कीजिए। ठेकेदारी बिजनेस में यहाँ तहाँ घूमना पड़ता है, ये है वो है, लोग अंट संट बकेंगे, बकने दीजिए उनको। देखिए एक वो फिल्मी गाना है, कुछ तो लोग कहेंगे, लोगों का काम है कहना। सज्जनों वही कहते हैं जिनको काम नहीं करना होता है। जिनको काम करना होता है वो आपको हमेशा पीठ थपथपाएंगे कि वाह बेटे आपने अच्छा किया, स्वयं का जॉब कर लिया, करते जाइए। लोग वही कहेंगे जिनको कुछ नहीं करना है होता है, और ऐसे नेगेटिव थ्रोट के लोग बहुत होते हैं। इसलिए आप ये ध्यान रखिए और स्वयं पे विश्वास कीजिए। फुल कॉन्फिडेंस होना चाहिए आपको कि मैं जितना समझता हूँ, मेरे को जितना अनुभव है उतना काम मैं अच्छे से करूँगा। और सज्जनों, अगली जो छठी बात मैं आपको बताने जा रहा हूँ वो है कि पहले कोई भी काम आप करते हैं उसके पहले सोचें, बाद में उसको अच्छे से समझें और फिर उसको झटपट निपटा दें। ध्यान दीजिए मेरे शब्दों को, पहले पूरा विचार कीजिए, सोचिए, प्लान कीजिए और फिर उसको अच्छी तरह से समझिए। और समझने के बाद में जब आपके समझ में आ जाता है तुरंत आप द्रुत गति से काम शुरू कर दीजिए। दुनिया की कोई ताकत आपको हराने वाली नहीं है। और सज्जनों, सातवीं जो मेरी टिप है वो ये है कि कल नहीं आज ही करने की जिद करो। यदि आपके काम आपने सोच लिया है, समझ लिया है और फिर शुरू कर दिया है, तो कल नहीं आज ही उस काम को शुरू करने की जिद करो और जल्दी से जल्दी पूरा करने की कोशिश करो। सज्जनों, मेरी चैनल है SN Sharma motivational speaker, YouTube पे जाइए, सर्च करें SN Sharma motivational speaker और फिर चैनल जो ही खुल जाती है सब्सक्राइब कीजिए, घंटे का बटन दबाइए, आल को दबा दीजिए। फिर मैं प्रतिदिन सुबह 7 बजे एक वीडियो अपलोड करता हूं जो आपकी ठेकेदारी से संबंधित होता है, वो आपको मिलने लग जाएगा, आपका वक्त बर्बाद नहीं जाएगा। और उस वीडियो को पढ़िएगा, समझिएगा, दिन भर बूस्ट रहिएगा, आपको मोटिवेशन मिलता रहेगा। और शाम को 7 बजे एक वीडियो आजकल और अपलोड करना शुरू कर दिया है, वो भी आपके बिजनेस से संबंधित हो सकता है, मोटिवेशन से संबंधित हो सकता है, या क्यों यूँ कह सकता हूँ कि आपके लिए वो डोज होती है वो जो आप एक बार वो वीडियो सुन लेंगे पूरे दिन आराम से बूस्ट रहेंगे। नो नेगेटिव, बी पॉजिटिव। नमस्कार।